Hello Friends, आज हम जानेंगे English word brainstorming की हिंदी में मतलब क्या होती है और sentence में इसका इस्तेमल कैसे होती है brainstorming की हिंदी में मतलब है बुद्धी शिल्ता चलिए कुछ example के जरी इस word की हिंदी में मतलब बहुत अच्छी तरह से समझ लेते है Example, Never use brainstorming to settle a dispute, it won't not इस sentence का हिंदी में मतलब है बिबात को सुल्जाने के लिए कभी बुद्धी शिल्ता का प्रयूग ना करे ऐसा नहीं होगा चलिए next example जान लेते है This could be a class brainstorming season or group warm इस sentence का हिंदी में मतलब है यो एक कक्षा बिसार मंथन सत्रह या समोकारियों हो सकता है चलिए next example जान लेते है To be really effective consider designating some brainstorming rules इस sentence का हिंदी में मतलब है बास्तव में प्रभावी होने के लिए कुछ ब्युद्धी शिल्ता नियोमों को निदिश्ट्र करने पर बिचार करे चलिए next example जान लेते है Being by brainstorming your particular interest that offer inspiration इस sentence का हिंदी में मतलब है पेरना देने वाली अपनी विशेस रूशियों पर विशार मंथन करके शुरुवात करे So friends, उमीद करती हूँ brainstorming की हिंदी में मतलब क्या होती है और sentence में इसका इस्तेमाल कैसे होती है वो अच्छी तरह से समझ गे होंगे इसी तरह से और भी English or Hindi में एक्जम्पल के साथ जानने के लिए हमारी इस सनल के होंपेज में जाका चेक आउट कर सकते हैं वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और साथ सा सनल को सस्क्राइब कर दिजिएगा